Haryana at nine P M news channel में आप सबका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों।
टूलिप हॉस्पिटल में आज प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई। Dr. रंधावा ने बताया कि जो किडनी वाला मामला है उसमें डॉक्टर की बिल्कुल भी गलती नहीं है। करीब दो हज़ार केस वो कर चुके हैं। एक आध केस इस तरह का क्रिटिकल हो जाता है जिसमें उन्हें तत्काल डिसीजन लेना पड़ता है और उन्होंने मरीज की जान बचाने का डिसीजन लिया। अब उनके परिजन किडनी देने से मना कर रहे हैं तो वो उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो मरीज को बचाना चाहते हैं या नहीं। वो मरीज को बचाने के लिए अभी तक पच्चीस लाख रुपए खर्च कर चुके हैं और एक मानवता के नाते, एक सामाजिक होने के नाते, लेकिन अब वो इससे आगे वहन नहीं कर सकते। इसीलिए अब पेशेंट वो अपने घर ले ले गए हैं और किडनी वो नहीं देना चाह रहे। ये भी कहा है कि इस तरह के मामले होने पर अब उन्होंने जो इस तरह से रिस्की केस थे वो करने भी बंद कर दिए हैं। कई मरीज ऐसे घूम रहे हैं और ज़बरदस्ती करना चाह रहे हैं, लेकिन अब वो ऐसे केस सोनीपत में नहीं करेंगे।
वीणा का जो पेशेंट है, ये पेशेंट सत्ताईस सैंतीस साल की एक फीमेल लेडी हैं जो मेरे पास लास्ट ईयर अक्टूबर से चल रही हैं। इनके दो गुर्दे आपस में जुड़े हुए हैं, जिनमें से एक गुर्दा खराब है और उसमें पस टाइप की चीज़ें पड़ी हुई थी और वो काम नहीं कर रहा था। उसमें सबसे पहले मैंने अक्टूबर दो हज़ार तेईस में एक पाइप डाली और उससे गंदगी निकाली और उसको फंक्शन करने का पूरा मौका दिया। उसके बाद ये पेशेंट मेरे पास बीच बीच में आता रहा, कभी भगवान दास में, कभी यहाँ, और खून की कमी पाई गई, उसको ब्लड लगवाए। उसके बाद इस पेशेंट को मैंने अप्रैल दो हज़ार चौबीस में दोबारा इन्होंने एक कि भाई ये किडनी देखो कैसी है, दोबारा उसके टेस्ट कराए तो टेस्ट में डी टी पी ए स्कैन कहते हैं, डी टी पी ए स्कैन में उसका फंक्शन कम आया लेफ्ट साइड का, हॉर्सशू किडनी का लेफ्ट साइड की मोइटी का। और उसमें ऐसा था कि अब हमें ये था कि उसे ऑपरेट करते हैं। फिर मैंने उसका सी टी स्कैन कराया और उसके बाद उसका एक मई को मैंने ऑपरेशन प्लान किया। ऑपरेशन के दौरान कुछ टेक्निकल डिफिकल्टीज आई, ब्लीडिंग हुई, कंट्रोल किया और इन the mean time जो इनके वेसल्स का जो मतलब दो तरफ की जो ये दो किडनी आपस में जुड़ी होती हैं, इनके वेसल्स के ना वेरिएशंस बहुत ज़्यादा हैं। तो अनफॉर्चुनेटली कंट्रोल करने के टाइम पे वो जो राइट साइड की किडनी थी वो भी डस्की हो गई। अब यहाँ पे एक सिचुएशन थी कि भाई लाइफ बच रही है, अगर हम यहाँ पे क्या करें। तो मैंने क्या किया कि भाई पेशेंट को मैं दोनों साइड की किडनी अब नहीं काम करने वाली, एक तो पहले ही नहीं काम कर रही थी, दूसरी की ब्लड वेसल्स में किसी प्रकार से वो डस्की हो गई एट the मतलब at the time of controlling the bleeding, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा आपस में उलझी हुई वेसल्स होती हैं वहाँ पे। उनको मैंने फिर किडनी को उस वक्त निकालना पड़ा, निकाल के पेशेंट को सही सलामत मैंने पोस्ट ऑप रखा और जाके एट the earliest patient के रिलेटिव्स को ना सिर्फ उसकी कॉम्प्लिकेशन बताई, इसके अलावा उसका आगे का किस प्रकार से इलाज करना है और ये सब चीज़ें मैंने उन्हें बताई।
और डे वन में बताई। पर उसके बाद उन लोगों ने एक इस प्रकार का माहौल जोड़ा कि भाई बंदे बुलाओ, मीडिया में जाओ और हो हल्ला। उन सब चीज़ों से एक बार तो मन टूटता है, लेकिन उसके बावजूद भी हम पेशेंट के साथ लगे रहे और धीरे धीरे उसकी मैनेजमेंट को प्रायोरिटी बना के हम उसको प्रोसीड करते गए। अब इस काम में हमें दो तीन चीज़ें थी कि भाई जो सबसे जो इलाज आगे प्रोसीड करेगा उसमें परिवार का साथ मिलना बहुत ज़रूरी था। हाँ, मैं इसमें देखो जो खर्चे की बात आती है ना, तो वो डॉक्टर हम बूस्ट नहीं करने के लिए कहते, तो इसको अभी आप रहने दीजिए कि खर्चा कितना हो रहा है। खर्चा मन था कि पेशेंट जिए और हमें पता था कि हमारे को करना है, लेकिन है कि ये खर्चा ना टाइम जो पेशेंट के रिलेटिव की वजह से सहयोग ना मिलने की वजह से जो एक्स्ट्रा कॉस्ट आई है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस वजह से बता रहा हूँ कि एक नॉर्मल ट्रांसप्लांट अगर हम कराते हैं तो कॉस्ट एक बढ़िया अस्पताल में, अपोलो जैसे अस्पताल में भी दस हज़ार दस लाख रुपए तक आता है। आठ लाख के आसपास का उसका ट्रांसप्लांट है, दो लाख के टेस्ट हैं और दस लाख में आपकी बारी आ जाती है। पंद्रह दिनों का वक्त लगता है टेस्टों को होने में और जो लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं उनको पूरा होने में। हमारे केस में क्या हुआ कि भैया एक महीना तक तो हमें यही नहीं समझ में आ रहा है कि डोनर डोनेट कौन करेगा। पंद्रहवें दिन पंद्रहवें दिन इनके हस्बैंड ने हामी भरी और पच्चीसवें दिन तक उन्होंने अपनी हामी से मुकर गया कि भैया मैं नहीं दे रहा, मेरी बहन दे रही है। अब क्या है कि इस केस में क्या है कि मुझे सहयोग, इस केस में क्या होता है कि कोई भी मरीज हो, अगर उसको पता चले कि भाई मेरी बहन को किडनी की जरूरत है, एक आम भाई, एक आम बाप, एक आम माँ उसी वक्त तैयार होती है कि भाई मेरे मरीज को क्या चाहिए। मैंने कहा किडनी चाहिए, वो कहेंगे अभी लो और लेके चलो। हमारे केस में ऐसा है कि जो परिवार के जो वीणा के जो सगे रिश्तेदार थे वो बिल्कुल मुकर गए, एब्सोल्यूट मुकर गए कि भैया हमने नहीं देना, उनके अलग अलग बहाने थे। और उसके बाद उनके हस्बैंड तैयार हुए पंद्रह पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस को, उन्होंने लिखित में भी दिया था, लेकिन उनको उन्होंने फॉलो नहीं किया और उन्होंने आगे कहा कि मेरी बहन देंगी। अब क्या है कि जो बहन देने वाला काम होता है वो सेकेंड डिग्री रिलेटिव में आता है, ये बड़ी चीज़ों को कॉम्प्लिकेट कर देता है। और उनकी बहन के जो डॉक्यूमेंट्स थे जो उनको चाहिए ट्रांसप्लांट की कमेटी को, उन डॉक्यूमेंटेशन में इन्होंने दो महीने का प्रॉपर वक्त लगाया। एक महीना तो यहाँ टाइम खराब हो रहा है, दो महीने अपोलो में खराब हो रहे हैं, डॉक्यूमेंटेशन बहुत स्लो चल रही है, अल्टरनेटिव वो मेरे को डोनेट दे नहीं रहे हैं, और हर दिन का खर्चा अपोलो में ट्रांस डायलिसिस टेस्ट ये वो करते कराते कोई बाईस से पच्चीस लाख रुपए तक तो वैसे लग गया, मैंने एग्जैक्ट काउंट नहीं किया हुआ। ऐसा है कि चार सौ में से ना कोई एक आदमी होता है जिसकी दोनों किडनियां जुड़ी होती हैं। अब हमारे केस में क्या है कि ये एक नॉर्म मतलब चार सौ में एक ऐसा होता है, इसमें क्या है कि उसमें से एक किडनी जो जुड़ी हुई है आपस में राइट एंड लेफ्ट, वो एक किडनी जो खराब है वो डेढ़ गुना बढ़ी हुई है और उसके बगल में जो नॉर्मल है वो छोटी है, और ये दोनों आपस में जुड़ी हुई हैं और इनमें खूब सारे ब्लड वेसल्स का जो कौन मतलब एनाटॉमिकल वेरिएशन है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस वजह से क्या है कि हम तो वही सही कि मतलब जो खराब किडनी है वही निकालने जा रहे हैं। हमारे पास वो मरीज का निशान तक है कि भैया मैंने कौन सी जगह पे चीरा दिया हुआ है, कोई राइट की तरफ हमने कोई चीरा नहीं दिया हुआ है पेशेंट का, क्योंकि राइट की तरफ करके डेलिबरेटली राइट किडनी को निकालने की कोई कोशिश नहीं की गई है। अब वो जो लेफ्ट साइड की किडनी हम निकालते जा रहे हैं, निकाल रहे हैं, और निकालने के दौरान अगर एक मेजर वेसल को इंजरी हुई, उसके बाद हम उसको कंट्रोल कर रहे हैं। कंट्रोल के टाइम पे जब आप देखते हो कि भाई किसी तरह उस वेसल पर कोई इंजरी हो गई है जो उसके सही किडनी को सपोर्ट सपोर्ट सप्लाई कर रही है, अब उस वक्त अगर हम या तो उस किडनी जो ऑलरेडी ब्लड सप्लाई चली गई है उसको अगर हम रहने दें या निकाल दें, ये डिसीजन तो लेना पड़ेगा, because हमारे पास एक लाइव पेशेंट विद प्रॉब्लम बचेगा, ना कि एक डेड पेशेंट। और अगर परिवार साथ देने वाला होता, नॉर्मली लोगों के परिवार साथ देने वाले होते हैं, तो भाई मेरे को लगा ये चीज़ें तो मैनेज कर ली जाएंगी बाहर जाके, पर वो मैं कर नहीं पाया इन तीन महीनों में भी। आज भी वो पेशेंट का ट्रांसप्लांट के लिए जो कमेटी है उन्होंने भी रिजेक्ट करके रखा हुआ है, और ट्रांसप्लांट की कमेटी ने रिजेक्ट किया, और ट्रांसप्लांट की कमेटी में सिर्फ यही लोग आपके मतलब जो पेशेंट है, रेसिपिएंट है, डोनर है, यही इंटरव्यू देते हैं। सर मेरा पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है जनरल सर्जरी का। मैं दो हज़ार ग्यारह से यहाँ पे सोनीपत में बैठ के प्रैक्टिस कर रहा हूँ। पहले जनता में करता था, और इसके बाद मैंने जनरल सर्जरी की प्रैक्टिस के बाद कोई दस साल की प्रैक्टिस के बाद मैंने डिफरेंट डिफरेंट हॉस्पिटल्स में कंसल्टेंट की जॉब की है। पार्क पानीपत में की है, हरियाणा हॉस्पिटल में की है, जनता में की है, ब्यास चैरिटेबल की है। और उसके बाद फिर मैं तीन साल की डिग्री लेने एम सी एच की जो किडनी के जो स्पेशल ट्रेनिंग होती है वो ट्रेनिंग लेने के लिए हम अहमदाबाद गए थे, और वहाँ से आके मैं ये ऑपरेशन कर रहा हूँ। और मैंने इस तरह के ऑपरेशन भी मतलब जो किडनियाँ ख़राब होती हैं उनको निकालने के ऑपरेशन, पथरियों के ऑपरेशन, इनफैक्ट एड्रिनल के ऑपरेशन, मतलब जो भी हमारे स्पेशलिस्ट ऑपरेशंस हैं वो हम कर ही रहे हैं। सर ऐसा है कि डॉक्टर भगवान है जब तक मरीज घर ठीक जा रहा है, डॉक्टर राक्षस है, राक्षस से भी बद मैं मैं सफ़र कर रहा हूँ। तो मैं ये सोचता हूँ मैं चार पैसे कम कमा लूँ, मुझे उस मरीज के सामने महान बनने की क्या ज़रूरत है। तुम जाओ यार, मैंने हर मरीज का ठेका थोड़ी लिया, तुम्हारी बीमारी है तुम जानो। मैं अगर मैं नहीं डिलीवर कर पाया तो मैं तो सारा मतलब मैं कितना डिस्टर्ब हूँ मैं मुझे पता है, मेरा परिवार डिस्टर्ब होता है, मेरे सारे एक्टिविटीज डिस्टर्ब होते हैं। मैं अगले जो ऑपरेट करता हूँ उस वक्त भी मेरे को इस ऑपरेशन का जो ओवरऑल जो मेंटल टॉर्चर होता है वो मेरे साथ चलता है। तो मैं ये कहता हूँ भाई मेरे को क्या करना है सारे मरीजों का ऑपरेशन करके, अगर मैं कर भी सकता हूँ तो मैं मना कर देता हूँ, लीव it. मेरे पास एक मरीज आया था, कहता भाई मेरी किडनी में सात सेंटीमीटर का स्टोन है और मेरे को पता है कि आप कर भी दोगे, पर मैंने कहा मैं नहीं करूंगा। अब मैंने मना करना शुरू कर दिया। मैं सच में कर सकता हूँ पर मैंने मना करना शुरू कर दिया because of ये जो मेरे साथ घट रहा है कि भाई मैंने क्या गलत किया इस वाले में। हर एक आदमी को हर चीज़ बताई, अब परिवार ने ही सहयोग नहीं दिया। यहाँ पे सिर्फ एक चीज़ थी कि भाई ये मरीज तब बचेगा जब परिवार का सहयोग बढ़ चढ़ कर मिलेगा।
और जैसे ही परिवार को पता चला कि भैया यहाँ तो किडनी देने की बात आ जाएगी, तो जितना परिवार पीछे हटा है, मैं नहीं समझता हूँ कि ऐसा कोई परिवार होगा।
ट्यूलिप हॉस्पिटल सोनीपत के पास क्यूब डायग्नोस्टिक सेंटर में आधुनिक थ्री डी फोर डी मशीनों से ultrasound, colour Doppler, C T scan, M R I, mammography रियायती मूल्यों में करा सकते हैं। आधुनिक मशीनों से जांच करने के लिए संपर्क करें क्यूब डायग्नोस्टिक सेंटर सोनीपत। लगातार खबरों से बने रहने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।